हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, क्योंकि दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग कुछ English कॉन्वर्सेशंस लिखेंगे और हम लोग इसे हिंदी के माध्यम से लिखेंगे, यानी कि ट्रांसलेट करके आपको रटना नहीं पड़ेगा। तो आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। Hello friends, how are you? I hope you all are absolutely fine and you must be enjoying yourselves. And friends, in today's video we are going to write some English conversations through translation. So today's video is going to be very interesting. Please watch the video till the very end, and if you are new to my channel, please subscribe to it and also press the bell icon to get regular updates. And friends, you can also follow me on Instagram. My user ID is allroundknowledge, and you can also join me on Telegram. My channel's name is All Round Knowledge. And friends, in this video I will discuss each and every rule of grammar in detail, so you don't need to learn it by rote process. You will understand everything. Virat आप धवन की बर्थडे पार्टी में क्यों नहीं गए? तो दोस्तों यह किस टेंस में है? Of course it is in simple past tense. Simple past tense. And what's the structure of simple past tense? First we write subject, then past form of the verb, then object. It's so simple. And uh, is this sentence in negative or interrogative? Of course it is in interrogative. और यहाँ पर WH family से क्वेश्चन वर्ड है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि WH question word को पहले लिख देते हैं। यहाँ पर लिखेंगे why, और सिंपल पास्ट टेंस में did का यूज करते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे did। इसके बाद आ जाएगा सब्जेक्ट, तो यहाँ पर सब्जेक्ट है you, why did you, और यहाँ पर है नहीं, तो आप चाहें तो यहाँ पर शॉर्ट में डिडंट का भी यूज कर सकते हैं। और मान लीजिए कि आपको थोड़ी दिक्कत होती है तो आप यहाँ पर नॉट का यूज कर सकते हैं। Why did you not go. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिंपल पास्ट टेंस में तो generally past form of the verb use होता है, लेकिन यहाँ पर गो यूज करना है। जब एक बार सेंटेंस में डिड का यूज हो जाता है तो हमेशा ही वर्ब वन का ही यूज होता है, यानी कि नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में आपको वर्ब वन यूज करना है। Why did you not go to Dhawan की बर्थडे पार्टी में, तो यहां पर लिखेंगे धवन्स बर्थडे पार्टी।
Virat, why did you not go to Dhawan's birthday party? अब यहाँ पर है रोहित, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। तो यहाँ पर लिखेंगे मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। आप सीधे लिख सकते हैं I was unhealthy या फिर I was not well. Virat, आपको क्या हो गया? तो यहाँ पर लिखेंगे what happened to you, what happened to you. Rohit, मेरे पैरों की मांसपेशियों में खिंचाव आ गया है। तो यहाँ पर लिखेंगे मेरे पैरों की मांसपेशियों में खिंचाव आ गया है। यहाँ पर आप गेट का यूज कर सकते हैं। मान लीजिए खिंचाव आना, इसके लिए आप गेट स्ट्रेन का यूज कर सकते हैं। तो यह एक तरह से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, यानी कि हैज है प्लस वर्ब थ्री। तो यहाँ पर लिखेंगे I have got strain, मेरे पैरों की मांसपेशियों में, इन माय लेग्स मसल्स, या फिर आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं in the muscles of my legs. हालाँकि Spoken English में हमेशा ही शॉर्ट सेंटेंसेस प्रेफर किया जाता है। We always prefer to use short sentences, specially in spoken English. Rohit, I have got strain in my legs muscles. Virat, क्या आपने इस बारे में गांगुली भाई से बात की? तो यह किस टेंस में है? यह भी है सिंपल पास्ट टेंस में। तो यहाँ पर लिखेंगे विराट, और शुरू में क्या है? तो जब शुरू में क्या रहता है तो हमेशा ही हेल्पिंग वर्ब से सेंटेंस शुरू किया जाता है। कभी भी इसके लिए वोट यूज नहीं करते हैं, क्योंकि यह सिंपल पास्ट टेंस में है और इस टेंस में हमेशा ही डिड का यूज होता है। तो यहाँ पर डिड को पहले कर देंगे, did you talk, और टॉक के बाद हमेशा ही टू का यूज करते हैं। Talk to someone, talk with someone भी हो सकता है। तो यहाँ पर लिखेंगे did you talk to mister Ganguly.
इस बारे में, about this. Virat, did you talk to Mister Ganguly about this? Rohit, नहीं, अभी तक मैंने उन्हें इस बारे में सूचित नहीं किया है। तो यह किस टेंस में? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। और यह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है? सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर हैज हैव, फिर वर्ब थ्री, फिर ऑब्जेक्ट, और यहाँ पर अभी तक के लिए येट का यूज करेंगे। यानी कि दोस्तों येट का यूज प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बहुत ही ज्यादा होता है। जैसे वह अभी तक नहीं आया है, he has not come yet, तो यहाँ पर लिखेंगे नो, अभी तक मैंने उन्हें इस बारे में सूचित नहीं किया है। I have not informed him about this yet. Rohit, no, I have not informed him about this yet. Virat, आपको उन्हें सूचित कर देना चाहिए था लेकिन उन्होंने किया नहीं। तो इस सेंस में हमेशा ही should have plus verb three का यूज किया जाता है। एक तरह से आप समझ सकते हैं कि हिंदी में रहेगा चाहिए था, तो आप इस फॉर्मेट का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे विराट, आपको उन्हें सूचित कर देना चाहिए था। You should have informed him about this. Virat, you should have informed him about this. Rohit, ठीक है, अभी मैं उन्हें सूचित कर देता हूं। तो यहां पर लिखेंगे okay, I inform him right now.
Rohit, okay I inform him right now. आप चाहें तो यहाँ पर जस्ट का भी यूज कर सकते हैं। Okay I just inform him right now. Virat, क्या आप अगले मैच खेलने के लिए फिट रहेंगे? तो यहाँ पर रहेंगे, होंगे, इसके लिए विल बी का यूज किया जाता है। तो इसमें से विल को पहले कर देंगे और बी हमेशा ही सब्जेक्ट के बाद यूज किया जाता है। जैसे मान लीजिए, क्या आप तैयार रहेंगे? विल यू बी रेडी. तो यहाँ पर बी का यूज सब्जेक्ट के बाद हुआ है और विल से सेंटेंस को शुरू किया गया है। तो उसी प्रकार यह सेंटेंस है, विराट क्या आप अगले मैच खेलने के लिए फिट रहेंगे? तो यहाँ पर लिखेंगे will you be fit to play the next game. Virat, will you be fit to play the next game. Rohit, उम्मीद करता हूं तब तक मैं खेलने के लिए फिट हो जाऊंगा। तो यहां पर लिखेंगे रोहित, उम्मीद है, आई होप, तब तक, by then I will be fit to play. Rohit, I hope by then I will be fit to play. Virat, ईश्वर करे आप जल्दी ठीक हो जाओ। तो यहां पर लिखेंगे may God you get well soon. Virat, may God you get well soon. Rohit, आपको आपकी शुभकामनाओं के लिए धन्यवाद। तो यहां पर लिखेंगे thank you very much for your good wishes. Thank you very much for your good wishes. आइए दोस्तों एक और इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन को लिखते हैं। सोनू कहता है, क्या खूबसूरत दिन है आज। तो यहां पर लिखेंगे व्हाट अ ब्यूटीफुल या फिर लवली डे टुडे।
Sonu, what a beautiful day today. Monu, हाँ बिल्कुल सही। तो यहां पर लिखेंगे yes that's right. Monu, yes that's right. Sonu, ओह ऐसा लगता है जल्द ही बारिश होगी। तो यहां पर लिखेंगे ओह ऐसा लगता है, it seems that it will rain, यानी कि बारिश होगी, simple future tense. It will rain जल्द ही, वेरी सून, या सिर्फ आप सून भी लिख सकते हैं। Sonu, oh it seems that it will rain very soon. Monu, मुझे वर्षा ऋतु बहुत पसंद है। तो यहां पर लिखेंगे जैसे मुझे पसंद है या पसंद करता हूं, इंग्लिश में I like ही लिखेंगे। I like the rainy season the most. Monu, I like the rainy season the most. Sonu, ऐसा क्यों? तो यहां पर आप लिख सकते हैं why is that. Monu, वर्षा सड़कों और गलियों को साफ कर देती है और हवा को ठंडा कर देती है। तो यहां पर लिखेंगे the rain, और यह किस टेंस में है? सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, यानी कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब, इसमें एस या ई एस लग सकता है, इसके बाद ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर रेन अनकाउंटेबल नाउन है, गिन नहीं सकते, तो इसे सिंगुलर में ही मानेंगे, तो वर्ब में एस का यूज यहाँ पर होगा। तो वर्ब क्या है? साफ करना यानी कि क्लीन, तो यहाँ पर हो जाएगा cleans. The rain cleans the roads and the lanes, और हवा को ठंडा कर देती है, and make the air cooler.
Monu, the rain cleans the roads and the lanes and makes, यहाँ पर हो जाएगा and makes the air cooler. Sonu, और हमें गर्मी से भी राहत मिलती है, तो यहाँ पर लिखेंगे and we also get relief from the heat. Sonu, and we also get relief from the heat. Monu, बिल्कुल। तो यहाँ पर आप एग्जैक्टली का यूज कर सकते हैं, एग्जैक्टली। सोनू, बारिश के बाद दिन साफ हो जाएगा, तो यहाँ पर लिखेंगे आफ्टर रेन दिन साफ हो जाएगा, the day will be clear. Sonu, after rain the day will be clear. Monu, क्या तुम मेरे साथ पतंग उड़ाने जा रहे हो? तो यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों, एक तरह से यह प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है, यहाँ पर आर को पहले कर देंगे, are you going to fly a kite with me? Monu, are you going to fly a kite with me? Sonu, बेशक मैं बहुत उत्साहित हूं। तो यहां पर लिखेंगे of course I am very excited. Sonu, of course I am very excited. Now friends, it's time to read these conversations. Virat, why did you not go to Dhawan's birthday party? Rohit, I was unhealthy. Virat, what happened to you? Rohit, I have got a strain in my legs muscles. Virat, did you talk to Mr. Ganguly about this? Rohit, no, I have not informed him about this yet. Virat, you should have informed him about this.
Rohit, okay, I just inform him right now. Virat, will you be fit to play the next game? Rohit, I hope by then I will be fit to play. Virat, may God you get well soon. Rohit, thank you very much for your good wishes. Sonu, what a lovely day today. Monu, yes, that's right. Sonu, oh, it seems that it will rain very soon. Monu, I like the rainy season the most. Sonu, why is that? Monu, the rain cleans the roads and the lanes and makes the air cooler. Sonu, and we also get relief from the heat. Monu, exactly. Sonu, after rain the day will be clear. Monu, are you going to fly a kite with me? Sonu, of course, why not? I am very excited. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि ये मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है ऑल राउंड नॉलेज। साथ ही दोस्तों आप लोग मुझे टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, मेरे चैनल का नाम है ऑल राउंड नॉलेज। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखिएगा। आप लोगों को प्लेलिस्ट नजर आ रहा होगा, किसी एक पर क्लिक कीजिए और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.